Guys, welcome back to my channel which is learners location. कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are fine. तो आज जो है हम थर्ड यूनिट का क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन है how Eliot's relate pastness of past with contemporary. क्या किस तरह उन्होंने पास्टनेस को, पास्ट की भी पास्टनेस को कंटेम्प्रेरी जो टाइम चल रहा होता है उसके साथ कैसे रिलेट किया, ठीक है। तो ये जो है कि कितने मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन जो है सिक्सटीन मार्क्स के लिए आता है, ओके। और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम जो अब इसको करते हैं, इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to my channel, like my video, comment on it. If you want any other question तो मैं आपको अपलोड कर दूँगी वो क्वेश्चन अगर आपको चाहिए तो। उसके बाद जो है अब हम अपना क्वेश्चन शुरू करते हैं। Traditional and individual talent जो है ये ऐसे है, किसने लिखा था? By poet and literary critic T S Eliot. T S Eliot का हमने क्या पढ़ा था फर्स्ट ईयर में? वेस्टलैंड, है ना। तो ये जो है इन्होंने लिखा ये भी ऐसे। और T S Eliot is most known for his poetry. He is also contributed to the field of literary criticism. अब जो ये ऐसे है, ये जो हम क्या कौन से सब्जेक्ट कौन सा पेपर है, क्रिटिकल थ्योरी है ना, तो उसके अंदर लिटरेरी क्रिटिसिज्म के लिए भी इन्हें जाना जाता है। Tradition, tradition and individual talent is one of well known works works that Eliot produce in his critic capacity. ये जो इनका बेस्ट नोन वर्क है, it formulates Eliot influential conception of relationship between the poet and preceding literary criticism. इन ये इनका जो कंसेप्ट है, इनका जो रिलेशनशिप बताने का किसके बीच में, पोएट और जो लिटरेरी क्रिटिसिज्म उस टाइम चल रहा होता है उसके बीच में। George Watson quoted about T S Eliot, T S made English criticism look different. इन्होंने जो है क्रिटिसिज्म को अलग मोड़ दिया, अलग तरीके से क्रिटिसाइज़ करते थे। Though not in a simple sense, simple sense में ये क्रिटिसाइज़ नहीं करते थे, इनका जो क्रिटिसिज्म का तरीका था वो डिफरेंट था। अब वो कैसा तरीका था हम पढ़ेंगे अब इसमें, ठीक है। Eliot begins the essay by pointing out tradition. अब जो है एलियट ने जो अपना जो एसे शुरू किया, पॉइंट्स आउट किया एसे में किसके बारे में, क्रिटिसिज्म के, ट्रेडिशन के बारे में। गाइस ये एज अ समरी भी आप देख सकते हो, ठीक है। और एज अ ये जो आंसर है ये इसी का आंसर है, ओके। और सॉरी फ़ोन, <clears throat> Which means closer, जिसका मतलब है closer. In this essay Eliot's relate pastness of past with contemporary writers. अब जो है यही हमारा क्वेश्चन है, इसमें जो Tradition के अंदर उसने क्या, इलियट ने क्या किसके साथ रिलेट किया, पास्ट की भी पास्टनेस के साथ किसको रिलेट किया, मतलब हिस्ट्री के साथ, जो हिस्ट्री में जो राइटर्स थे उनके साथ किसको कंपेयर किया, जो कंटेम्प्रेरी राइटर, जो उस टाइम समय पे राइटर्स जो प्रेजेंट थे, जो राइटर उस टाइम पे लिखते थे। He compares the traditional writers with contemporary writers. अब ये मैंने आपको बात बता दी, ट्रेडिशनल जो राइटर्स थे उनके साथ जो प्रेजेंट में राइटर लिख रहे थे उस टाइम पे उनके साथ उन्होंने कंपैरिजन किया। Eliot tells us, this is us, okay, the value and significance of tradition. Value बताई, उसके सिग्निफिकेंस बताई किसके, Tradition के। Tradition does not mean a blind adherence to the ways of previous generation. Tradition का मतलब इन्होंने ये नहीं कहा कि हम जो पुराने जो, अ, राइटर्स थे उनके जो रूल्स रेगुलेशन बनाए हुए थे उनको ब्लाइंड तरीके से फॉलो करें, वो नहीं बताया, रूढ़िवादिता नहीं बताई। उन्होंने क्या बताया, this would mere slavish imitation, थोड़ा सा इमिटेशन नकल, मेयर रिपीटेशन, थोड़ा सा repetition of what has already been achieve, जो ऑलरेडी अचीव कर चुके हैं उनका थोड़ा सा ये नकल कर लो, इमिटेशन मतलब नकल, ठीक है, थोड़ी सी रिपीटेशन कर लो उसकी जो हम ऑलरेडी अचीव कर चुके हैं। Novelty is better than repetition. अभी इन्होंने बोला novelty is better than repetition, repetition नहीं करना, थोड़ा करना है। Tradition can be obtain by those who have historical sense. Tradition क्या है, उनके साथ, उनके द्वारा ही ऑब्टेन किया जा सकता है जिनको थोड़ी सी हिस्टोरिकल सेंस है, जिनको होमर के बारे में पता है, डांटे के बारे में पता है, ठीक है, उनके बारे में। The historical sense involves a perception not only the pastness of the past but also the its presence. One who has historic sense feels that the whole literature of Europe from Homer down to his own way, including the literature of his own country, form one continuous literary tradition. अब जो क्या बोला है इन्होंने, पास्टनेस ऑफ पास्ट क्या, पास्टनेस ऑफ पास्ट ही नहीं बल्कि जो प्रेजेंस है उसके साथ भी रिलेट किया। वन जिसके पास हिस्टोरिक सेंस है वो सारे होल लिटरेचर ऑफ यूरोप को जो अपने जो होमर से लेके अब तक का जो लिटरेचर है उस टाइम तक का जो उस कंटेम्प्रेरी टाइम में चल रहा था उसका लिटरेचर समझ सके, इंक्लूडिंग उसके जो कंट्री का लिटरेचर है वो भी वो समझ सके। Form a continuous literary tradition, ये जो Tradition बनेगा कंटिन्यूस Tradition, हिस्ट्री से लेके प्रेजेंट तक का, अपनी कंट्री का, उस टाइम में जो, अ, लिटरेचर सारी जगह चल रहा था पूरे वर्ल्ड में, उसकी जो उसको, उसको अगर उसकी जो नॉलेज है, उसकी सेंस है, तो ही एक कंटिन्यूस Tradition बन पाएगा। A writer with Sense of tradition is fully conscious of his relationship with the writers. इन्होंने क्या बोला? A writer with the sense of tradition is fully conscious with his relationship with the writer of the past. Past के राइटर्स थे उनके साथ उसका रिलेशन, मतलब उनके बारे में उसे कितनी जानकारी है, कितनी नॉलेज है कि वो किस टाइप का लिखते थे, कौन सी लैंग्वेज थी, कैसा स्टाइल था, कैसा डिक्शन था, है ना, कौन सी कैसी कैसी थीम्स थी, इसके बारे में उसे जानकारी होनी चाहिए। He also acutely conscious of his relationship with the writer of present. Present में जो राइटर हैं, दिस इज़ प्रेजेंट, प्रेजेंट में जो राइटर है उनके साथ भी उसका जो रिलेशनशिप है उसके बारे में भी कॉन्शियस होना चाहिए। In brief the sense of tradition implies, जो सेंस ऑफ Tradition है क्या बताती है, a recognition of the continuity of literature. Literature की कॉन्टीन्यूटी के बारे में, हिस्ट्री से प्रेजेंट डे तक क्या क्या चेंज हुआ, कैसा कैसा चेंज हुआ, कैसा कैसा स्टाइल था, कैसे अब हुआ है, कैसे पुराना था, वो कॉन्टीन्यूटी पते होनी चाहिए कि कौन सी जनरेशन आई, फिर कौन सी आई, फिर कौन सी आई, है ना, इसके बारे में पता होना चाहिए। A critical judgement as to which of the writer of the past continue to be significant in the present. अब जो उनका जजमेंट है, जो राइटर्स थे पास्ट के और जो अब प्रेजेंट के राइटर्स हैं, उनके, उनका क्रिटिकल जजमेंट, उनकी जो क्रिटि, उनकी जो वर्क्स को क्रिटिकली हम बोल देते हैं कि अच्छी तरह उनको देखना, क्रिटिक करना, क्रिटिकल जजमेंट पास करना। Knowledge of the significant writer obtained through the painstaking effort. अब जो नॉलेज है इन राइटर्स की, थोड़ा सा इसमें एफर्ट्स की ज़रूरत पड़ेगी। Eliot emphasizing, emphasizing the value of tradition, no writer has its value and significance in isolation. Isolation मतलब अकेलापन। अब ये बोल रहा है कि किसी भी राइटर को उसकी वैल्यू और सिग्निफिकेंस आइसोलेशन में नहीं मिलेगी। टू जज the work of a poet और an artist we must compare and contrast his work with the work of poets and artist in the past. अगर हमें किसी का वर्क जज करना है, किसी राइटर का, किसी आर्टिस्ट का, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसके जो वर्क्स हैं उसको कंपेयर करना पड़ेगा जो पास्ट के पोइट्स थे उनके वर्क्स के साथ, उनके आर्टिस्ट के वर्क्स के साथ हमको कंपेयर करना पड़ेगा, तब ही, तब ही हम फेयर जजमेंट पास कर पाएँगे। Such a comparison and contrast is essential for forming an idea of the real worth and significance of new writer and his work. Eliot conception of tradition is dynamic one. बहुत वास्ट है इसका कंसेप्शन, कंसेप्ट जो Tradition का। According to new, according to his view, tradition is not anything fixed and static. It is constantly changing, growing and becoming different what it, it is. तो इन्होंने बोला कि ये जो Tradition है ये कोई फिक्स्ड नहीं है, स्टैटिक नहीं है कि जो चीज़ पहले थी वही आज है, ये स्टैटिक नहीं है, ये जो चेंज होगा। पिछली जनरेशन्स का जो राइटिंग स्टाइल था, उनकी थीम थी, उनके जो वहाँ पे उस टाइम पे जो आ, हमारे मुद्दे थे वो डिफरेंट थे, है ना। अब जो हमारे जो कंसेप्ट हैं, जो हमें हमारी इस टाइम सोसाइटी को क्या चाहिए उसके बारे में डिफरेंट रहेगा। उस टाइम पे जो सोसाइटी को चाहिए था वो उसके बारे में लिखते थे, अब जो है डिफरेंट लिखते हैं, तो चेंज होता रहता है। And becoming different what it is growing, grow होगा, चेंज होगा और जो पहले था उससे डिफरेंट हो जाएगा। When a new work of art is created, जब नया वर्क ऑफ आर्ट बनेगा, if it is really new and original, the whole literary tradition is modified, though ever so slightly. अगर जो नया कुछ कोई आर्टिस्ट है, कोई पोएट है, कुछ नया लिखेगा तो जो ट्रेडिशन था वो मॉडिफाई हो जाएगा, है ना, चेंज नहीं हो, चेंज हो जाएगा, थोड़ा मॉडिफाई हो जाएगा, थोड़ा स्लाइटली स्पीड से। The relationship between the past and the present is not one-sided. It is the reciprocal relationship. The poet directs the present and is itself modified and altered by the present. जो पा-, जो पास्ट है वो डायरेक्ट करता है प्रेजेंट को, और क्या होगा प्रेजेंट में, हम जो पास्ट में हमें पता है कि पा-, लिटरेचर क्या होता है, एक दूसरे से रिलेट करती हैं चीज़ें, है ना। तो अगर हम कुछ लिखेंगे तो वो हम हमारे दिमाग में कुछ हम पास्ट का कुछ पढ़ा होगा तो हम उसको मॉडिफाई कर देंगे, ठीक है, अल्टर्ड कर देंगे जो प्रेजेंट में हम उसके बारे में लिखेंगे। To quote the words of Eliot, the existing monuments form an ideal order among themselves which is modified by the introduction of the new work of the art among them. ये हमने बात पढ़ ली। Eliot further explain the sense of tradition. दोबारा इन्होंने सेंस ऑफ Tradition के बारे में बात की। The poet must जज critically what are the main trends and what are not. अब जो, जो, जो क्रिटिक है, जो, अ, क्या जज करेगा जो मेन ट्रेंड्स हैं और कौन से मेन ट्रेंड्स नहीं हैं, ठीक है। The poet must possesses the critical gift in ample measure. He must also realize the main literary tradi-, trends are not determined by the great poet alone. Smaller poets are also significant. कि अब जो, अ, कई पोएट तो फेमस होते हैं, कुछ पोएट जो है इतने फेमस नहीं होते, कुछ छोटे पोएट्स होते हैं। तो इन्होंने बोला है कि सबकी जो वैल्यू है लिटरेचर के अंदर, जो क्रिटिक्स है उनकी जो वैल्यू है ये सबकी सेम होनी चाहिए। दे आर नॉट इग्नोर्ड, ये इग्नोर नहीं होने चाहिए। A sense of Tradition in real sense means consciousness of the main and main current which does not at all flow invariably though the most distinguished reputations. The poet must also realize इन्होंने क्या बोला है? The poet must also realise that art never improves. Art जो है इम्प्रूव नहीं होती, though its material is never same. But जो इसका मटेरियल है वो सेम नहीं रहता, जो इसका मटेरियल है वो कभी भी सेम नहीं रहता। उस टाइम कुछ लिखते थे, मटेरियल जो था वो डिफरेंट था, अब मटेरियल डिफरेंट है। The mind of Europe may change, जो माइंड है यूरोप का वो चेंज हो सकता है। मॉडर्निज्म आ गया है ना, पहले डिफरेंट था अब डिफरेंट है, अब लोगों की सोच डिफरेंट हो गई, पहले डिफरेंट सोच थी, माइंड तो लोगों का चेंज हो जाएगा। But this change does not mean the great writer like Shakespeare, Homer have grown outdated. अभी भी हम शेक्सपियर को पढ़ते हैं, अभी भी हम जो है होमर के बारे में पढ़ते हैं, है ना। तो क्या है, ये माइंड हमारा चेंज हो जाएगा, जनरेशन्स चेंज हो जाएंगी, पर जो राइटर्स थे उस टाइम पे वो अभी भी आउटडेटेड नहीं है। हम अभी भी इनकी स्टोरीज़ पढ़ते हैं, इनकी स्टोरीज़ के ऊपर जो, अ, फिल्म्स बनती हैं, मूवीज़ बनती हैं, है ना, शॉर्ट स्टोरीज़ बनती हैं। अब आपने पढ़ा होगा हैमलेट के ऊपर जो है आपने हैदर फिल्म देखी होगी, है ना, तो हम आज भी उसको यूज़ कर रहे हैं। तो सेम चीज़ है कि, अ, ये जो आउटडेटेड कभी नहीं होंगे इनके जो वर्क्स हैं। The great works of art never lose their significance. अब जो है ग्रेट वर्क्स जो है आर्ट के वो कभी भी अपनी सिग्निफिकेंस नहीं खोते। There is no qualitative improvement in art. There may be refinement, there may be development, but from the point of view of artist there is no improvement. Development होगी, रिफाइनमेंट हो जाएगी, थोड़ी रिफाइन करके चीज़ें आगे लेके आ जाएंगे, डेवलपमेंट हो जाएगी थोड़ी सी, पर जो पॉइंट आर्टिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रखा है कि इम्प्रूवमेंट कभी नहीं होगी। For example, it will be corrected to say that the art of Shakespeare is better and higher than that of Eliot. अब ये हम बोल सकते हैं कि जो आर्ट था शेक्सपियर का कि वो एलियट से अच्छा था। There are works of different kinds for the material on which they have works are different. अभी उनका जो मटेरियल था वो डिफरेंट था, उनके जो, अ, जिसके ऊपर उन्होंने काम किया वो डिफरेंट काम किया है ना। इनके जो, अ, वर्क का का-, काम करने का जो, अ, मैटर था वो डिफरेंट था। ये कोई वो किसी और चीज़ पे काम करते थे, शेक्सपियर, इलियट्स किसी और चीज़ पे काम करते हैं। In second part Eliot <clears throat> in second part Eliot analysis the poetic, uh, the process of poetic correction creation. Creation के बारे में बोल रखा है उन्होंने कि प्रोसेस क्या है, which is closely related to the concept of tradition, जो किसके साथ क्लोजली रिलेटेड है, Tradition के साथ। And he compares the process of poetic composition to the process of chemical reaction. Poetic composition को इन्होंने केमिकल रिएक्शन के साथ कंपेयर किया है, ठीक है। तो क्या बोला है ना, मैंने catalyst like platinum is introduce in the mixture of oxygen and sulphur, तो क्या बनता है, Acid sulphuric sulphurous acid बनता है। तो क्या है कैटलिस्ट क्या होता है? जो रिएक्शन को बढ़ावा देता है ना, अगर आपने पढ़ा हो वही चीज़ होती है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है, the platinum however does not undergo any change. Platinum खुद किसी चेंज के अंदर नहीं जाता, वो जो क्या करेगा, वो जो सब्सटेंसेस है उनको चेंज कर देगा। The mind of poet is the shred of platinum, thus the poem has no relation with the poet's personality. अब जो है पोएम का रिलेशनशिप नहीं है पोएट की पर्सनैलिटी के साथ, पर जो he observes that poetry is not a turning loose of emotion but an escape from the emotion. It is not an expression but an escape from its from the personality. इन्होंने बोला है। Eliot's reject the word Wordsworth theory of poetry. Wordsworth की थ्योरी क्या थी कि its origin in emotion and recollected in tranquillity, and points out that in the process of poetic composition there is neither emotion no recollection and no tranquillity. कोई इमोशन नहीं है, कोई रिकलेक्शन नहीं है, ना कोई ट्रैंक्विलिटी है, ना कोई पीस है। In the poetic process process there is only concentration of number of experiences and new thing result from the concentration. इन्होंने बोला कि इसके अंदर जो कित आपके पास कितने एक्सपीरियंसेस हैं उसकी वैल्यू है, कंसंट्रेशन की वैल्यू है, और क्या जो न्यू थिंग मिलेगी उस कंसंट्रेशन से वो है poetry. The poet conclude poetry is not a turning loose of emotion. Emotion का टर्निंग लूज नहीं है, but an escape from the emotion. Escape है इमोशन का। It is not the expression of personality, personality का एक्सप्रेशन नहीं है, but an escape from personality, बस अपनी पर्सनैलिटी से एस्केप करना उसका जो पोइट्री है। ठीक है गाइज, यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो गया है। अब आपको ये क्वेश्चन आप अपना कंप्लीट कर लेना साथ साथ, और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो subscribe to my channel, comment कर देना अगर आपको कोई भी क्वेश्चन चाहिए, आ, सिर्फ एक कमेंट करना है, मैं वो क्वेश्चन आपको अवेलेबल कर दूँगी। Okay, thank you for watching.